नमस्कार दोस्तों, optionsgyan चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोग देख ही रहे हैं मार्केट में नया नया गेम बनता रहता है। किस हिसाब से आईआरसीटीसी को ऊपर ले जाके फिर नीचे एकदम से तोड़ा। तो आप लोग देखो बासठ सौ से स्टॉक जो है चार हज़ार के आसपास आ गया। तो मैं आप लोगों को हमेशा यही कहता हूँ कि स्मॉल कैप के अंदर दोस्तों बीस तीस परसेंट बढ़ना और बीस तीस परसेंट गिरना मजाक होता है। अब अगर आप लोग बीस तीस परसेंट नीचे आते के साथ ही अपनी पोजीशन से एग्जिट करोगे, सोचो कितना लॉस उठाओगे। तो इन चीज़ों को समझना दोस्तों, जो स्मॉल कैप होता है रॉकेट की तरह ऊपर जाता है और रॉकेट की तरह ही ऊपर आता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को नीचे के दो तीन लेवल दे के रखता हूँ, काफ़ी दूर दूर के लेवल होते हैं थोड़े से, और वहाँ से वो बाउंस बैक मारने की कोशिश करते हैं। तो बस केवल कंपनी का फंडामेंटल अच्छा हो, उसने अच्छा खासा ब्रेकआउट दे रखा हो, स्मार्ट मनी आ रही है उसके अंदर, तो आप लोग स्टॉक के अंदर बना रहा करो। जब भी वो नीचे से फिर आपको बाउंस बैक देता है तो वहाँ से बड़ा अच्छा आप लोगों को प्रॉफिट देखने को मिलता है। अभी मैंने आप लोगों को धानी दिया था दोस्तों कुछ दिन पहले, एक सौ नब्बे रुपये के आसपास था और आज वो दो सौ तीस चला गया था, मतलब ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दे रहा है एक डेढ़ महीने के अंदर। और एक दोस्तों जब मैंने अपनी वीडियो स्टार्ट की थी उस टाइम पे मैंने एक सिया इंडस्ट्री का शेयर दिया था, तो उसके अंदर मेरे कुछ दोस्तों ने होल्डिंग ले रखी थी। वो जब मैंने दिया था तो शायद सिक्सटी फाइव के आसपास दिया था और वो पचपन रुपये बावन रुपये तक भी चला गया था। लेकिन दोस्तों बावन रुपये से उसे दोबारा से देखो, पैंसठ रुपये से बावन रुपये जाने में उसने काफ़ी दिन लिए, लेकिन बावन रुपये से दोबारा से आज वो सिक्सटी सेवन आने में उसने बिल्कुल भी टाइम नहीं लिया। मतलब मेरे ख्याल से जो मूवमेंट हुई है वो केवल सात आठ ट्रेडिंग सेशन के अंदर ही उसने क्या कहते हैं फिफ्टी टू से सिक्सटी सेवन का सफ़र कर दिया और फिर लास्ट में आज शायद सिक्सटी टू या सिक्सटी थ्री के आसपास क्लोज हुआ है वो। तो आप लोगों की सारी बातें समझनी है। मैं अपनी वीडियो में हमेशा आप लोगों को, कुछ लोग कहते हैं कि आप लोग, आपका जो एसएल होता है काफ़ी दूर होता है, वो दोस्तों ये इसीलिए होता है। आप लोग, मैं अपनी वीडियो के थ्रू आप लोगों को यही समझाना चाहता हूँ कि कैसे स्मॉल कैप के अंदर गेम बनता है। तो जब लोग पैनिक बन के एग्जिट कर रहे होते हैं तो मैं वहाँ पर अपना एवरेज करने का लेवल दे के रखता हूँ। और ऐसा नहीं है कि मैं चार्ट नेगेटिव होने के बाद आप लोगों को कहता हूँ रुको, मैं भी चाहता हूँ कि आप लोग भी एग्जिट कर जाया करो, लेकिन एग्जिट भी तरीके से करना होता है, देखना होता है कि जहाँ से चार्ट नेगेटिव हो जाएगा वहीं पर हमें एग्जिट करना है। ऐसे नहीं कहीं पर भी एग्जिट कर लेंगे, पैनिक में आके अपना पैसा गंवा देंगे। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को धीरे धीरे समझ में आएंगी। आप लोग प्रॉपर तरीके से अगर मेरी वीडियो के लेवल को फॉलो करोगे तो सारे गेम आप लोगों को समझ में आने लग जाएंगे। दोस्तों ऐसा नहीं है कि कभी भी हमारा एसएल नहीं लगेगा। मैं हमेशा ही कहता हूँ कि ये मार्केट है दोस्तों, पार्ट ऑफ द गेम है, हमारा एसएल भी लगा करेगा। कभी कभार हमारे साथ दिलजले भी हो जाएगा, हमारा एसएल लेके मार्केट दो तीन दिन के बाद एकदम से रॉकेट बन जाएगी। तो ये सब पार्ट ऑफ द गेम है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आप किसी एक पैटर्न पे काम कर रहे हैं तो ज़रूर प्रॉफिट में जाएंगे। चलो बस मुझे इतना ही बताना था कि पैनिक में मत जाना दोस्तों, कभी भी पैनिक में घबराया मत करा करो, एवरेज करने की कोशिश करा करो। आज जो मैं पोजिशन स्टॉक की सीरीज़ में जो अपना स्टॉक लेके आऊँ दोस्तों, उसका नाम है AUROLAB. आप लोगों को इस स्टॉक को करंट रेट पर कंसिडर करना है और ध्यान रखना दोस्तों, ये तो वैसे भी काफ़ी छोटी कंपनी है, बहुत ही ज़्यादा स्मॉल कैप टाइप का है, तो इसके अंदर और भी ज़्यादा आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। लेकिन आप लोग अगर प्रॉपर तरीके से बने रहोगे तो आप लोगों को अच्छे रिटर्न भी देखने को मिल जाएंगे। आप लोगों को इस स्टॉक को करंट रेट यानी कि 125 के आसपास बाय करना है। यहाँ पर आप लोग अपनी 35% कैपिटल लगा सकते हैं, 40% भी लगा सकते हैं चाहे तो। बाकी आप लगाएंगे एक सौ ग्यारह रुपये के आसपास। 111 के आसपास भी आप लोगों को 35% लगाना है और लास्ट में आप लोगों को लगाना है, हम्म, लेवल गायब हो रहा है दोस्तों, हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। मैं दोबारा से एक बार लिख देता हूँ, 125 पर 30%, 111 के आसपास 35%, इसे भी 35 या 40% कर लेना दोस्तों 125 पर। और लास्ट में आप लोगों को 100 पे लेना है। यहाँ पर भी आप लोग अगर आपने ऊपर 35 कर रखा है तो यहाँ 30 आ जाएगा। इस हिसाब से आप लोग इसे कंसिडर कर सकते हैं। कंपनी का आप लोगों इसके साथ फंडामेंटल भी डिस्कस कर लेता हूँ। कंपनी का फंडामेंटल भी एकदम गजब नज़र आएगा आप लोगों को। यहाँ पर इन्होंने इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट के अंदर 5 पॉइंट दे रखे हैं, 5 में से 4 पॉइंट आपको ग्रीन नज़र आ रहे हैं। डिविडेंड रिटर्न वाला पॉइंट आपको नेगेटिव नज़र आ रहा है दोस्तों, बाकी सारे पॉइंट यहाँ पर पॉजिटिव हैं। अगर कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करें तो ये आपको बढ़ता हुआ नज़र आ रहा होगा। फाइनेंशियल भी इंक्रीज़ कर रहे हैं दोस्तों और रेवेन्यू भी इंक्रीज़ कर रहा है। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पर इन्होंने दो तीन पॉइंट दे रखे हैं, एक पॉइंट इनका मतलब कंसिडर नहीं कर रखा उन्होंने। और अगर रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो जहाँ पर इंडस्ट्री का रेवेन्यू ग्रोथ 6.96% है, वहाँ पर इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ 14.19% है। ऑलमोस्ट डबल है दोस्तों इंडस्ट्री के रेवेन्यू ग्रोथ से। और अगर नेट इनकम ग्रोथ की बात करें दोस्तों तो जहाँ पर इंडस्ट्री का नेट इनकम ग्रोथ 7.95% है, वहाँ पर इस कंपनी की नेट इनकम ग्रोथ पॉइंट वन सेवन परसेंट है। यानी कि दोस्तों सिक्स टाइम्स के आसपास कंपनी का नेट इनकम मार्जिन है। अगर यहाँ पर बैलेंस शीट वाले पॉइंट देखें तो दो पॉइंट दे रखे हैं और दोनों ही आप लोगों को ग्रीन नज़र आ रहे हैं। तो फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी पॉजिटिव है दोस्तों। कंपनी का जो स्टॉक है दोस्तों अपने फिफ्टी ई के पास मिल रहा है, अच्छे रेट पर मिल रहा है, तो आप लोग इसे कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आप इसमें पाँच छः महीने होल्ड करते हैं और हमारा अगर एसएल बच जाता है तो काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट इसके अंदर देखने को मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा और आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। इसी आशा के साथ अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching my video.